इसको लेकर के आपसे मैं मिलता रहा हूँ, आज मैं आपसे बात ही नहीं कर रहा हूँ, बहुत वड़ी एक खुशी का बियनवर कर रहा हूँ, क्योंकि जैसे हम जानते हैं, कोई भी एक हमारा योवा साथी बच्पन में पढ़ाई में लगता है, पढ़ाई के बाद कुछ न क कुछ हुनर सीखता है, और उसके बाद उसका काम जो है, वो कोई न कोई रोजगार मिले, इस तलाश में वो रहता है, रोजगार केवल परिवार पालने के लिए नहीं, बलके एक हर व्यक्तिकार युवा का स्वपन होता है, कि मुझे कोई अच्छा रोजगार मिले, पहली लोग ऐसे भी हैं, जो अपने पेत्रिक विवसाए में जा करके काम करते हैं, उसे में उनका सिस्टम आगे बढ़ता है, लेकिन जिनका नीप पेत्रिक विवसाए में कोई काम होता है और नहीं सरकारी नोकरी मिलती है, उनको कहना कहीं प्राइवेट नोकरी अतवा अपना स् जिसकी तलाश होती है इसके लिए हम हरियाना सरकार के नाते से लगाता प्रितन करते हैं कि हर किसी को को इनको विफसाय करने का ये अवसर मिलना चाहिए और उस अवसर में हमने कई युजनाएं भी बनाई हैं जैसा मुख्यमंत्री अंतियोदय परिवार उत्थानी युजना अर्थाद्योगरी परिवार हैं जिस परिवार की आये एक लाख प्या वार्षिक से भी कम हैं और घर में और भी कोई काम करने वाला ऐसा व्यक्ति नहीं है कम से कम एक व्यक्ति युवा हो अच्छा अगर युवार नहीं उस परिवार में काम करने वाला है तो कोई बड़ी केंप ऐसे लगाए हैं ब्लॉक्स्तर के उपर और लगबग 50,000 लोगों को और ये नोक्रियां दी हैं वहीं पर हमारा रोजगार विभाग रोजगार मेले लगाता है और पिछले थाड़े चार साल के अंदर ऐसे लगबग साड़े चौदा सो और रोजगार मेले लगे हैं उन मेलों में भी जो अफसर जिनको मिलता है प्राइविट कंपनियां उसमें आती हैं अथवा सम कोई नोकोई हुनर सीख करके भी काम करने के अवसर उसमें रोजगार में बताया जाते हैं बहुत सी ट्रेनिंग की जाती है और मुझे खुशी है कि उसके माद्यम से आज जिन लोग को हमने जुड़ा है ऐसे लगबग सत्रा हजार लोग इसमें जुड़ चुके हैं को 31 जार लोगों को इन रोजगार मेलों में और ये काम मिला है तो मैं आज आपको इस बात की बदाई देता हूँ कि आपने अपने जीवन में एक कोई नो कोई रोजगार कोई एक वसाय ये इस परकार से करने का संकल्प लिया है और निश्चित रूप से आप पड़ी मेहनत से इमानदारी से उस काम को कर रहे होंगे अब ये काम चुके हर व्यक्ति कोई काम चाहिए अगर मैं पूरी पिक्चर आपके सामने रखता हूँ तो हर वर्ष ऐसा लगबख दो लाख लोग ऐसे होते हैं जिनको कोई न को रोजगार चाहिए सरकारी नोकरी आप जानते हैं ये सब को मिलना संभव नहीं है लगबख 20 से 25 जार लोग ही सरकारी नोकरी साल में प्राप्ट कर पाते हैं वो भी अभी जो गती बनी है उस गती से के इसाब सही मैं कह सकता हूँ क्योंकि पिछली सरकारों के समय अगर मैं बात करता हूँ 2019 से 2004 तक तो एवरिज 6,000 नोकरी ही प्रतिवर्ष उस समय लोगों को चाहे हमारा स्टाफ सेलेक्शन कमिशन है चाहे हमारा हचपियसी है उनको मिली है और अगर कॉंग्रिस सेशन के बात करता हूँ तो 2005 से लेके 2014 तक उनकी गती भी साड़े 8,000 नोकरी प्रतिवर्ष रही है और मैं आपको बताने में बड़ा हर्ष महसूस करता हूँ कि हमारे समय में 2015 से लेकर अभी 2023 तक एक लाख 15,000 ये नोकरियां एक पकी नोकरी को मिल चुकी है H.K.M. की नोकरी और अभी जो इस समय नोकरियों का जो इस वर्ष के अंदर अंदर मिलेंगी उन सब को मैं मिला लेता हूँ तो 56,000 नोकरी और मिलती हैं ऐसे कुल मिलाकर 1,70,000 से उपर नोकरी मिलेंगी जो अपने आप में एक रिकार्ड होगा के हर वर्ष 17,000 की अवरिज से और ये नोकरिया मिलेंगी तो मैं मोड़े रूप से कह सकता हूँ कि 17,000 से 20,000 नोकरी हर वर्ष ये मिलेगी लेकिन आखिर तो 2,000,000 लोग को काम चाहिए उनके लिए बहुत से काम हमको करने होंगे हम जानते हैं परधान मत्री जी ने अब नई एजुकेशन पॉलिसी में इस प्रकार से परिवर्टन करवाये हैं कि उस education policy में रोजगार परक कैसे हमारी शिक्षा हो, हुनर कैसे हम सीख सकें, हमने हर्याना में एक रोजगार प्राप्त करने के लिए कौशल विकास के नाते से एक अलग से विश्विदाल है, परवल जिले में बनाया है, विश्करमा कौशल विश्विदाल है, वहां भी लग भग 15-20,000 लोगों को हर भग श्ट्रेनिंग दी जाएगी, ताकि उनको नौकरी मिले, इसके साथ साथ प्राइवेट उद्योग, बड़ी मात्रा में उद्योगों के अंदर भी लोगों को जो नौकरी मिलती है, जो अपने आज आकर के प्राप्त करते हैं, अगर मैं पिछल दस साल या नौ साल का आपको जानकारी दूँ, तो हमारे हाँ 19 लाख लोग ऐसे हैं, जो प्राइवेट उद्योग में, जिनको अवसर मिला है, प्रधान मत्री जी ने मुद्रा योजना ये चलाई है, तो मुद्रा योजना के नाते से, और लगभग 24 लाख लोगों को काम अपना किया है, स्टेंड अप इंडिया में भी इतने ही लोगों ने अपना काम किया है, तो इस परकार से ये लाखों लोगों को अवसर प्रधान करने का काम ये हमने किया है, और हम इस परकार के अवसर और भी आगे जो है, आप लोगों को दिलाते रहेंगे, आपके प इसको सिफाई ही रोजगार हम ना मानें बलके अपने काम के अपने इसे काम को और हम अच्छा रोजगार कैसे प्राप्त करें या अपना जो विविशा है उसको और आगे कैसे बढ़ाएं निरंतर आगे बढ़ने का भी हमको पितन करना चाहिए हमारा अनुभव और हमारा प्रियास दिरंतर प्रियास यह हमको आगे लेकर के बढ़ेगा प्रारम में व्यक्ति जब बेरुजगार होता है तो उसको छोटा रुजगार भी मिले उसको ले लेना चाहिए लेकिन सतत हमको हर कदम पर आगे बढ़ने का पित्रं करते रहना चाहिए चाहे वो नौकरी की बात हो चाहे वो सरकारी नौकरी की बात हो चाहे वो अपना काम हो आखिर मेहनत करेंगे अनुभव हमारा होगा आउसर मिलते रहेंगे समय समय नौकरियां लगती है मलती है यानि एक प्रकार से it만 निकाली जाती है यह ठीक है कि सरकारी नौकरी में योगयता का हमने पैमाना एक रखा है अगर योगयता अब में होगी अपनी योगयता को बढ़ाएंगे तो कभी भी सरकारी नौकरी प्राफ्ट कर सकते हैं आयू की सीमा भी हमने एक प्रकार से 42 वर्ष अंतिम आयू की सीमा सामाने वर्ग के लिए रखी है अनसुची जाती के लिए तो ये 47 वर्ष है इसलिए हम हर समय अपनी मेहनत करते रहेंगे आगे बढ़ते रहेंगे तो निरंतर हमारा जो प्रगती का रास्ता है ये खुला रहेगा हमको प्रसन्यता होगी तो मैं तो आज इस अवसर पर आपको पुना बधाई देते हुए इतनी बात कहूंगा कि आपको जो रोजगार मिला है तनमेता से मेहनत से और इमानदारी से आग करते रहें और आगे बढ़ने के लिए निरंतर आप अवसर खुजते रहें हम भी और निरंतर अवसर आपको देते रहेंगे इसी आशा और अप्यक्षा के साथ आपको बहुत बहुत बधाई आपको बहुत बहुत आभार बहुत धन्यवाद